नमस्कार दोस्तों, इस डिस्कशन में हम 12 दिसंबर 2021 के Current Affairs के सभी इंपोर्टेंट क्वेश्चनों को कवर करेंगे। पीडीएफ आप इसकी टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा और Link उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। तो चलो अब आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल माउंटेन डे ये हर साल कब सेलिब्रेट किया जाता है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो देखो अब आप ध्यान से सुनेगा, इंटरनेशनल माउंटेन डे ये हर साल 11 दिसंबर को मनाया जाता है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है 11 दिसंबर। माउंटेन की क्या इंपॉर्टेंस है उसके बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए इस दिवस को हर साल 11 दिसंबर को मनाया जाता है। अब क्वेश्चन उठता है कि 2021 की थीम क्या है, क्योंकि एग्जाम में थीम भी पूछी जा सकती है। तो 2021 की जो थीम है ये है सस्टेनेबल माउंटेन टूरिज्म। फिर से बोलता हूं, सस्टेनेबल माउंटेन टूरिज्म ये 2021 की थीम है। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, 5 दिसंबर। 5 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है बताइए आप। तो देखो 5 दिसंबर को world soil day, world soil day ये मनाया जाता है। 8 दिसंबर को सार्क चार्टर्स दिवस ये मनाया जाता है। और 10 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 10 दिसंबर को ह्यूमन राइट्स डे ये मनाया जाता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का डी आंसर सही है, 11 दिसंबर। सेकंड क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 11 दिसंबर 2021 को उत्तर प्रदेश के किस जिले में सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन किया? तो आंसर क्या हो जाएगा? बलरामपुर। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। 11 दिसंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के बलरामपुर जिले से सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन किया। अब बात हुई है यहाँ पे उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश का जो इंपोर्टेंट Current Affairs है इसे हम कवर कर लेते हैं। पहला पॉइंट, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने अगस्त 2021 में गोरखपुर में उत्तर प्रदेश के पहले आयुष विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में सड़कों को गड्ढा मुक्त बनाने के लिए 30 दिवसीय विशेष अभियान चलाया। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने मातृभूमि योजना शुरू करने की घोषणा की। फोर्थ पॉइंट, उत्तर प्रदेश सरकार ने 1 अक्टूबर 2021 को कंगना रनौत को अपने महत्वाकांक्षी एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर नामित किया। अक्टूबर 2021 में उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय व्यापी नदी पशुपालन कार्यक्रम शुरू किया गया। हुनर हाट का आयोजन 16 से 25 अक्टूबर 2021 तक उत्तर प्रदेश में किया गया। नवंबर 2021 में झांसी में 600 मेगावाट के अल्ट्रा मेगा सोलर पार्क की आधारशिला रखी गई। उत्तर प्रदेश सरकार ने आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना शुरू की। एक काम करते हैं, उत्तर प्रदेश का और Current Affairs कवर करते हैं। उत्तर प्रदेश का पहला ट्रांसजेंडर शौचालय ये वाराणसी के कमच्छा में बनाया गया।
गुड़ महोत्सव का उद्घाटन 6 मार्च 2021 को उत्तर प्रदेश में किया गया। मार्च 2021 में उत्तर प्रदेश सरकार ने कुशीनगर जिले में केले महोत्सव का आयोजन किया। उत्तर प्रदेश में काला नामक चावल महोत्सव आयोजित हुआ। अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश से संबंधित है। ई पंचायत पुरस्कार 2021 का अवार्ड उत्तर प्रदेश को दिया गया। मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना उत्तर प्रदेश ने इसको स्टार्ट किया। उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल ने राज्य की सभी पंचायतों में एक पंचायत सचिवालय स्थापित करने का निर्णय लिया। उत्तर प्रदेश की सरकार राज्य में पहला हस्तशिल्प पार्क बनाने की प्रक्रिया में है। अब यूपी की लोकेशन देखिए आप, ये है यूपी की लोकेशन। इसकी बाउंड्री नेपाल के साथ इंटरनेशनल बाउंड्री बनती है और किन राज्यों के साथ इसकी बाउंड्री शेयर होती है तो ये देखिए आप, एक तो यूटी है जो दिल्ली है और बाकी बचे हुए आठ राज्य हैं, उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश। तो टोटल मिलाकर ये नौ हैं जिनके साथ उत्तर प्रदेश की बाउंड्री शेयर होती है। लखनऊ इसकी कैपिटल है। 24 जनवरी 1950 को इसकी फॉर्मेशन हुई थी। योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं, आनंदीबेन पटेल ये राज्यपाल हैं। पिछहत्तर जिले हैं, लोकसभा की 80 सीट, राज्यसभा की 31, विधानसभा की 403 और विधान परिषद की 100 सीटें हैं। Dudhwa national park, Pilibhit tiger reserve दोनों उत्तर प्रदेश में है। इलाहाबाद में इसकी हाईकोर्ट है। इलाहाबाद को अब प्रयागराज नाम से भी जाना जाता है। राजेश बिंदल, राजेश जिंदल वहां के मुख्य न्यायाधीश हैं। यूपी के सात जिले जो नेपाल के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं, ये सातों जिले के नाम आपको याद होना जरूरी है। पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। ये देख रहे हैं आप बलरामपुर, यहीं से इस परियोजना का उद्घाटन किया गया है। तो बलरामपुर आप याद रखिएगा, इसकी बाउंड्री नेपाल के साथ भी लगती है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। और ये जो उद्घाटन किया गया है ना अभी सरयू प्रोजेक्ट का, इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा होगा जो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश है वहां पे जो इरिगेशन की जो प्रॉब्लम है उसको ये सोल्व करेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किसको युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है? बताइए, रामानुजन प्राइज 2021 का अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है नीना गुप्ता को। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है, नीना गुप्ता। अब आप एक काम कीजिएगा, आप कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कृति ग्रंथ, नुकलू फॉर्म और धृति बनर्जी, इन तीनों का नाम किस लिए न्यूज में था? देखो ये ती, तीनों ऑप्शन इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए यहाँ पे रखे गए हैं। आप कमेंट बॉक्स में ये खुद बताइएगा कि ये किस किस लिए न्यूज में थे, जिससे आपको ये अच्छे से याद हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन, 11 दिसंबर 2021 को यूनिसेफ दिवस का कौन सा संस्करण मनाया गया? बताइए। तो ये मनाया गया पिछहत्तरवां संस्करण। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है, पिछहत्तरवां संस्करण मनाया गया।
दिसंबर 2021 में किस राज्य ने सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप जीती है? तो ये किसने जीती है? ये जीती है मणिपुर ने। फिफ्थ क्वेश्चन का सी आंसर सही है, मणिपुर। ये देखिए आप, ये है मणिपुर की लोकेशन। अब इसकी बाउंड्री की बात करते हैं। आसाम, नागालैंड और मिजोरम, तीन राज्यों के साथ बाउंड्री शेयर होती है और म्यांमार के साथ ये इंटरनेशनल बाउंड्री बनाता है मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल इम्फॉल, एन बीरेन सिंह मुख्यमंत्री हैं, ला गणेशन राज्यपाल हैं। 16 जिले हैं, लोकसभा की दो सीट, राज्यसभा की एक, विधानसभा की 60 सीटें हैं। गुवाहाटी में इसकी हाई कोर्ट है, जहां के मुख्य न्यायाधीश है PV Sanjay Kumar. Next question, अंतर्राष्ट्रीय पशु अधिकार दिवस यानी इंटरनेशनल एनिमल राइट्स डे यह कब मनाया जाता है? तो यह हर साल 10 दिसंबर को मनाया जाता है। छठे क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है, 10 दिसंबर। किस राज्य सरकार ने मनुबांकुल में सबरूम में एक बौद्ध विश्वविद्यालय स्थापित करने की मंजूरी दी है? तो आंसर क्या हो जाएगा? त्रिपुरा। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है त्रिपुरा। यह है त्रिपुरा की लोकेशन, ये देखिए आप। इसकी तीन साइड से बाउंड्री बांग्लादेश के साथ लगती है और एकमात्र ऐसा राज्य है आसाम के साथ इसकी बाउंड्री शेयर होती है। और इधर देख रहे हैं इसकी कुछ बाउंड्री मिजोरम के साथ भी शेयर होती है, ये भी आप याद रखिएगा। इसकी बाउंड्री मिजोरम आसाम के साथ शेयर होती है और बांग्लादेश के साथ भी ये इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है त्रिपुरा। अगरतला जो है ये कैपिटल है, बिप्लब कुमार देव मुख्यमंत्री हैं, सत्यदेव नारायण आर्य राज्यपाल हैं। आठ जिले हैं, लोकसभा की दो सीट, राज्यसभा की एक, विधानसभा की साठ सीटें हैं। नेशनल पार्क की बात करते हैं, clouded leopard national park, Rajbari national park, Trishna wildlife sanctuary काफी बार एग्जाम में पूछी भी जा चुकी है, Rowa wildlife sanctuary, Gomti wildlife sanctuary, Sepahijala wildlife sanctuary, ये सभी त्रिपुरा में है। अगरतला में इसकी हाई कोर्ट है, जहां के मुख्य न्यायाधीश हैं इंद्रजीत मोहंती। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किसने विश्व असमानता रिपोर्ट 2022 जारी की है, यानी world equality world world equality report. तो ये रिपोर्ट जारी की गई है वर्ल्ड इन इक्वलिटी लैब के द्वारा। तो एट्थ क्वेश्चन का सी आंसर सही है। नाइन्थ क्वेश्चन, दिसंबर 10 दिसंबर 2021 को ताशकंद में चल रही राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप में महिलाओं के 55 किलोग्राम वर्ग में रजत पदक किसने जीता है? तो ये किसने जीता है? एस विद्या रानी देवी ने। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नीति आयोग जम्मू कश्मीर में कितनी अटल टिंकरिंग प्रयोगशालाएं स्थापित करेगा? तो ये करेगा हजार। टेंथ क्वेश्चन का ए आंसर सही है। ये कल के क्वेश्चन है जो आपसे पूछे गए थे। खबरों में रहा काजू वैली वेटलैंड किस राज्य में है? तमिलनाडु। किस राज्य सरकार ने आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना शुरू की? उत्तर प्रदेश सही आंसर है। कब से कब तक राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण सप्ताह मनाया जा रहा है? आठ दिसंबर से चौदह दिसंबर, चौदह दिसंबर सही आंसर है। जनरल सेवानिवृत्त बिपिन रावत का दिसंबर 2021 में निधन हो गया। उन्होंने किस वर्ष भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में पदभार ग्रहण किया। 2020 सही आंसर है। अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? 9 दिसंबर। Lowy Institute Asia Power Index 2021 में 2021 की एक रिपोर्ट के अनुसार एशिया में सबसे शक्तिशाली देशों में मामले में भारत का रैंक क्या है? तो भारत इसमें चौथे स्थान पे है। अब ये आज के क्वेश्चन है जिनका आंसर आपको comment बॉक्स में बताना है। फर्स्ट क्वेश्चन, मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 9 दिसंबर 2021 को राज्य सरकार के पहले Institute of Driving and Traffic Research का उद्घाटन किया? किस राज्य सरकार ने 9 दिसंबर 2021 को गंजम के गोपालपुर में एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर technical ammonium ammonium nitrate tyre manufacturing complex की नींव रखी? चार चौथा क्वेश्चन, दिसंबर 2021 में किस राज्य के हैदरपुर वेटलैंड को रामसर सूची में शामिल किया गया? फिफ्थ क्वेश्चन, भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान किस वर्ष में लॉन्च किया जाएगा? छठा क्वेश्चन, दिसंबर 2021 में कौन 8 दिसंबर 2021 को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन का दौरा करने वाले पहले जापानी पर्यटक बन गए हैं? तो इन छह क्वेश्चनों का आंसर आपको comment बॉक्स में बताना है। फिलहाल इस डिस्कशन को यहीं पर रोकते हैं। Thank you.